हेलो फ्रेंड्स, कई लोग का ये क्वेश्चन आता है और कई लोग मुझे पर्सनली मैसेज करते हैं कि सर हम एक सीए फर्म को कैसे ज्वाइन करें और कैसे फाइंड आउट करें CA Firms को। और कई बार CA Firms हमसे ये बोल देती है हमारे पास वैकेंसी नहीं है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए कि हम सीए फर्म को ज्वाइन कर पाएँ, सीए फर्म को ज्वाइन करने का बेस्ट टाइम क्या है। इस वीडियो वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ यही सही टाइम है सीए फर्म को ज्वाइन करने का। दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू से, लर्निंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अच्छा टाइम है और इस समय हर सीए फर्म के पास भर भर के वैकेंसी होती है, भर भर के वैकेंसी होती है। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, देखिए अभी itr फाइलिंग का सीजन एंड हो चुका है और देखिए एक सीए, एक सीए, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट का जो मेन काम होता है वो itr फाइलिंग नहीं होता है, ठीक है। बट हाँ, सीए itr फाइल करते हैं। क्यों करते हैं भाई? अब इनिशियल डेज ऑफ प्रैक्टिस है, हर तरह का काम आता है तो itr फाइलिंग करते हैं। और जो उनके कॉर्पोरेट क्लाइंट्स हैं, उनके डायरेक्टर्स हैं, उनके एम्प्लॉय हैं, तो उनका भाई itr फाइल करना होता है। तो itr फाइल सीए भी करते हैं। बट मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि itr फाइलिंग ये सीए की ना कोर फील्ड नहीं है, मेन काम itr फाइलिंग नहीं है। सीए के पास इंडिया में पावर होती है ऑडिट की। तो जो मेन काम है ना सीए का, जिसके लिए सीए की डिग्री ली जाती है, भाई itr फाइलिंग तो कोई भी कर सकता है ना, कोई भी कर सकता है। ऑडिट लेकिन इंडिया में कौन कर सकता है? Only chartered accountants. तो itr फाइलिंग एंड हो चुकी है, अभी टाइम स्टार्ट हो चुका है टैक्स ऑडिट, कंपनी ऑडिट। अब ये जो आने वाले महीने हैं ना, अगस्त चल रहा है, सितंबर, अक्टूबर, ये तीन महीने मतलब इतने बिजी मंथ होते हैं किसी भी प्रोफेशनल की लाइफ में कि मतलब खाना खाने की फुर्सत नहीं, सांस लेने का टाइम नहीं, पर्सनल टाइम तो मतलब भूल जाइए। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, तीस सितंबर लास्ट डेट है टैक्स ऑडिट की और टाइम कुछ भी नहीं बचा हुआ है। अभी देखा जाए तो 1.5 मंथ है, बस डेढ़ महीने बचे हुए हैं। और एक सीए एक साल में कर सकता है 60 टैक्स ऑडिट, 60 की लिमिट होती है। तो अब इस समय CA Firms के पास भर भर के वैकेंसी होती है। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, बिकॉज एक टैक्स ऑडिट करने में एटलीस्ट दो आर्टिकल या दो पेड स्टाफ तो चाहिए ही उसको चेक करने के लिए। तो अगर आप काम सीखना चाहते हो तो ये बेस्ट टाइम है। अगर आप सीए फर्म ज्वाइन करना चाहते हो, बेस्ट टाइम है। शायद ही कोई सीए होगा जहां पर आप जाओ और वो आपको मना कर दे कि भाई हम आपको नहीं रख पाएंगे। हाँ, किसी सीए फर्म के पास ऑलरेडी स्टाफ है तो बात अलग है, वरना इस वक्त सीए ढूंढते हैं पेड स्टाफ कि कहां से उनको स्टाफ मिल जाए और वो रखें ताकि उनका जो बर्डन है वो कम हो जाए। तो इस समय आपको पैसे भी ठीक ठाक मिल सकते हैं। लेकिन मैं हमेशा कह-, हमेशा कहता हूं कि CA firm is not for earning. अगर आप अर्निंग के लिए ज्वाइन कर रहे हो तो मत करिए, उसके लिए फिर आप एक कोई कॉर्पोरेट या कोई कंपनी ज्वाइन करिए। सीए फर्म अर्निंग के लिए नहीं होती है, लर्निंग के लिए होती है। अगर आप लर्निंग के पॉइंट ऑफ व्यू से आ रहे हैं, बेस्ट टाइम है। अभी आपको टैक्स ऑडिट सीखने को मिलेगी, अभी आपको अकाउंटिंग सीखने को मिलेगी, बैलेंस शीट कैसे बनाते हैं ये सीखने को मिलेगा, कंपनी ऑडिट कैसे करते हैं ये सीखने को मिलेगा, कंपनी के जो फॉर्म जाते हैं आरओसी फाइलिंग जो होता है ना वो आपको सीखने को मिलेगी, एनुअल फाइलिंग कैसे की जाती है ये सीखने को मिलेगा, GST का एनुअल रिटर्न आने वाला है वो सीखने को मिलेगा, GST का एनालिसिस कैसे करना है वो सीखने को मिलेगा। मतलब ये जो आने वाले चार पाँच महीने हैं इसमें अगर आपने सीए फर्म ज्वाइन कर ली और लग कर काम कर लिया तो ये छः सात महीने गोल्डन पीरियड होता है कुछ भी सीखने के लिए। तो अगर आप ये सोच रहे थे कि भाई मुझे कोई सीए फर्म ज्वाइन करनी है, बेस्ट टाइम है, यही वो टाइम है जब आप सीए फर्म ज्वाइन कर सकते हैं। अब कुछ लोगों का ये क्वेश्चन आता है कि सर हम तो किसी सीए को नहीं जानते हैं तो हम फर्म ज्वाइन कैसे करें। मतलब आज का टाइम एआई का टाइम चल रहा है, पलक झपकते बड़े बड़े काम चुटकियों में हो जा रहे हैं और आपको अपनी सिटी के अंदर सीए फर्म नहीं मिल रही है। कुछ नहीं करना है, आप जिस सिटी में रहते हैं ना, गूगल पे जाइए, वहां पे टाइप करिए CA Firms, कोई भी सिटी है, CA firms in New Delhi, CA firms in Lucknow, CA firms in Jaipur, कुछ भी टाइप करिए, पूरी लिस्ट आ जाएगी। उस लिस्ट पे जाइए, एड्रेस नोट करिए, विजिट करिए। एक दिन में अगर आप 10-12 सीए फर्म विजिट कर लेते हैं ना, तो कहीं ना कहीं से तो कॉल आ ही जाएगा। आपको कोई जुगाड़, ये कोई गवर्नमेंट जॉब नहीं है कि आपको कोई मतलब जुगाड़ चाहिए, कोई आपको रिश्वत देनी है या कोई बहुत आपको कोई रेफरेंस चाहिए। नॉर्मली 10-12 सीए फर्म के बाद आप जाओ, इंटरव्यू दो, सीवी सबमिट करो, कहीं ना कहीं से कॉल आ जाएगा, क्योंकि बेस्ट टाइम चल रहा है। अभी सी एस को अकाउंटेंट की भी रिक्वायरमेंट होती है, बिकॉज भाई डेटा आता है क्लाइंट की तरफ से, तो उसको एक अकाउंटेंट एनालाइज कर सकता है कि सर इसमें ये कमी है, ये नहीं है। कभी-कभी टैली के एंट्री करनी पड़ जाती है, तो उसके लिए भी अकाउंटेंट चाहिए। तो अगर, अगर आप अकाउंटिंग का काम सीखना चाहते हैं या आप ऑलरेडी अकाउंटेंट है और इसको इन्हेंस करना चाहते हैं, सीए फर्म ज्वाइन कर सकते हैं। तो मैं इस वीडियो में क्या बताना चाह रहा हूँ कि अगर आप सीए फर्म ज्वाइन करना चाहते हैं, ये बेस्ट टाइम है। अभी जो 3-4 महीने हैं, इसमें अगर आपने कोई सीए फर्म ज्वाइन कर लिया और वहां पर अगर आपने लग के काम सीख लिया, तो ये नॉलेज आप आगे यूज कर सकते हो अपनी लाइफ में। अब एक कंप्लेन आती है, और शायद ये अगर आप लोग सीए फर्म ज्वाइन कर चुके हैं ना, तो आप इससे रिलेट करेंगे, सर हम जिस सीए फर्म में हैं वहां पे हमें कुछ सिखाया ही नहीं जाता है, सर वहां तो हमें एक ही तरह का काम दिया जा रहा है, सर हम कुछ सीख नहीं पा रहे हैं, 6 महीना हो गया है, 1 साल हो गया है, कुछ सीख नहीं पा रहे हैं। मैं खुद एक सीए हूं और मैं आपको एक सीक्रेट बताऊं, कोई भी आपको 100% नहीं सिखाने वाला, आपको खुद सीखना पड़ेगा। आपको बस ऊपर ऊपर से बता दिया जाएगा कि ये चीज़ ऐसे होती है, बाकी आपको खुद दिमाग लगाना है, खुद सीखना है। तो एक चीज़ दिमाग से निकाल दीजिए, और ये सिर्फ सीए फील्ड की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई भी फील्ड हो, लॉयर है, डॉक्टर, कोई फील्ड उठा लीजिए, एक एक चीज आपको नहीं बताई जाएगी उंगली पकड़ के, कुछ बताया जाएगा, बाकी आपको अपना दिमाग लगाना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये कंप्लेन मत करिए हमें कुछ सिखाया नहीं जा रहा है। अगर आपको कोई छोटा काम भी दिया जा रहा है ना, तो उसमें आप 100% दीजिए।
वहाँ पर आप अपना पोटेंशियल दिखाइए। जब वहाँ पर आप अपना पोटेंशियल दिखाओगे, उस काम को अच्छे से करोगे ना, तो जो सीए है वो झक मार के आपको फिर एक अच्छा और बड़ा काम देगा। सीए क्या करते हैं ना, वो पोटेंशियल देखते हैं कि भाई ये काम कितना सीखना चाह रहा है, ये कितना सीख पा रहा है। आप तीन चार महीने में ही बोर हो गए कि अरे यार यहाँ कुछ सीखने को नहीं मिल रहा है, तो बस आप खत्म। आप लगे रहो। सीए भी ये देखते हैं कि भाई ये सीखना चाह रहा है कि नहीं, कि नहीं सीखना चाह रहा है, इसका मतलब ये आया क्यों है सीए फॉर्म में। तो अगर आपके अंदर वो पोटेंशियल है तो पहले आपको बेसिक काम मिलेगा, फिर थोड़ा एडवांस लेवल का, फिर और एडवांस लेवल का, और धीरे धीरे आपको अच्छा काम भी मिलेगा और, और काम आप सीख पाओगे। और सी फिर लोग मुझसे पूछते हैं कि सर सीए फॉर्म में आ, काम सीखने के बाद क्या जॉब मिल सकती है, क्या जॉब में हेल्पफुल होता है? पहली बात तो ये, अगर आप किसी सीए फॉर्म में हैं और वहाँ के सीए अच्छे कॉन्टैक्ट्स हैं तो आपको उस सीए फॉर्म से ही जॉब मिल जाएगी। दूसरा, सीए फर्म का अगर एक्सपीरियंस है तो डेफिनेटली आप कहीं पर भी जॉब के लिए जाते हैं तो वहाँ आपको आपको हेल्पफुल होता ही होता है। वहाँ पर आपको एक अच्छे पैकेज से आपकी स्टार्टिंग हो सकती है अगर आपकी प्रैक्टिकल नॉलेज अच्छी है। देखिए, कोई भी प्राइवेट कंपनीज होती है ना, वो डिग्री तो देखती ही देखती हैं, बट वो आपका स्किल चेक करती हैं। आजकल जितनी भी प्राइवेट कंपनीज हैं, जितनी भी प्राइवेट जॉब्स हैं, मिनिमम थ्री राउंड ऑफ इंटरव्यू होते हैं। पहले एक इंटरव्यू होता है बेसिक लेवल का, फिर एक होता है जिसमें आपको कोई टास्क दिया जाता है, फिर आपका एक फाइनल इंटरव्यू का राउंड होता है जहां पर आपसे कोई जो टॉप एचआर लेवल के लोग हैं या जो मतलब जो बोर्ड ऑफ अथॉरिटी के लोग हैं, सीधे वो इंटरव्यू लेते हैं। मतलब एक बार छोटा ऑफिसर इंटरव्यू लेता है, फिर उससे बड़ा ऑफिसर, फिर सबसे बड़ा ऑफिसर, इस तरीके से कहीं कहीं तो पांच पांच राउंड होते हैं इंटरव्यू के, तब आपका सिलेक्शन होता है। तो अगर आपके पास प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होगा ना, तभी आप इंटरव्यू क्रैक कर पाओगे, बिकॉज वो यूं पकड़ लेता है कि इसके पास बुक की नॉलेज है कि प्रैक्टिकल नॉलेज है। और प्रैक्टिकल नॉलेज आएगी कहाँ से भाई, आपके पास अपने क्लाइंट्स तो है नहीं, तो कहाँ से आएगी प्रैक्टिकल नॉलेज? किसी सीए फॉर्म से, किसी लॉ फर्म से। तो अगर आप प्लानिंग कर रहे थे किसी सीए फर्म को ज्वाइन करने के लिए, तो ये बिल्कुल राइट टाइम है। अभी आप आपको सीए फर्म मिलना भी ईजी है, और एक बार आप सीए फर्म ज्वाइन कर लिया तो इस समय आप काम भी बहुत सीख सकते हो। बिकॉज दिसंबर तक जब तक जीएसटी एनुअल रिटर्न नहीं हो जाएगा तब तक काम ही काम है। आप GST, income tax, ROC, GST सब सीख सकते हो। ठीक हो गया फ्रेंड्स, तो इसी बारे में था ये वीडियो, और ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस मैं तो लाता रहता हूँ। जो लोग पहले तो जुड़े हुए हैं वो जानते हैं, जिन्होंने पहली बार वीडियो देखा है नीचे सब्सक्राइब बटन सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।